हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का physics chapter thirteen magnetic effects of electric current का आज हम लोग टॉपिक देखेंगे Alternating Current. तो हम लोग का Alternating Current होता क्या है? अल्टरनेटिंग मतलब क्या होता है? चेंज। अल्टरनेटिंग मतलब चेंज, लेकिन किसमें चेंज? करंट, करंट में चेंज, ठीक है ना। तो करंट में क्या क्या चेंज हो सकता है? करंट में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन चेंज होता है, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं, an electric current whose magnitude change with time and direction reverse periodically is called alternating current. अब इसको समझते हैं, ऐसा Electric Current जिसका क्या होता है, मैग्नीट्यूड चेंज होता है टाइम के साथ और जो डायरेक्शन होता है वो क्या होता है, रिवर्स होता है, ठीक है ना। क्या होता है? रिवर्स होता है, उसे हम क्या कहते हैं? Alternating Current कहते हैं। ऐसा करंट जिसका टाइम के साथ क्या होता है, मैग्नीट्यूड क्या होता है, चेंज होता है, मैग्नीट्यूड क्या होता है, चेंज होता है, और जो डायरेक्शन होता है वो पीरियोडिकली क्या होता है, रिवर्स होता है, उसे हम क्या कहते हैं, Alternating Current कहते हैं। इसको डिनोट हम लोग किससे करते हैं? AC, AC से करते हैं, ठीक है। कैसे करते हैं? AC. अब यहाँ पे देखिए इसका फी, इसका ग्राफ अगर हम लोग देखेंगे तो कैसा होता है हम लोग का ग्राफ, ऐसे, ठीक है। अब यहाँ समझते हैं इसका मतलब कि डायरेक्शन और कैसे चेंज होता है। सबसे पहले हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग ने एक सर्किट बना लिया, ठीक है, सर्किट बना लिया और इसमें हम लोग ने क्या कर दिया, देखिए हम लोग ने इसको अल्टरनेटिंग सोर्स से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, सोर्स को। अब यहाँ पे समझते हैं, यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है कितना का, टेन एम्पियर का, ठीक है। तो एक सेकंड में पहले मतलब कि फर्स्ट बार में कहाँ से कर, किधर करंट गया, क्लॉकवाइज करंट गया, ठीक है। कैसे गया, क्लॉकवाइज, ठीक है, ये इधर सी लिखा मतलब क्लॉकवाइज, और यहाँ से करंट गया मतलब फिर अगले अगले सेकंड में, ठीक है, अगले बार में हम लोग का करंट किधर जाएगा, इधर से गया, किधर से गया, इधर से गया, तो ये क्या आ रहा है, एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, क्योंकि हम लोग करंट दो आ, आ, करंट का क्या होता है, हम लोग का दो ही डायरेक्शन होता है, क्या होता है, एक या तो क्लॉकवाइज या तो एंटी क्लॉकवाइज। तो करंट फर्स्ट बार में यहाँ से गया, इधर से गया क्लॉकवाइज, फिर सेकंड बार में क्या किस कहाँ से जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज में जा रहा है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ आगे देखते हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, आगे देखते हैं। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कैसा वेव बन रहा है। देखिए हम लोग ने नाइन्थ क्लास में भी ऐसा साउंड के चैप्टर में पढ़ा होगा आप लोगों ने, क्या होता है यहाँ पे फ्रीक्वेंसी में हम लोग ने पढ़ा था ना, क्या होता है हम लोग का कि फ्रीक्वेंसी क्या कहता है हम लोग का, the number of cycle completed by by the AC in one second is called the frequency of AC. अब यहाँ समझिए क्या कर रहे हैं ना, मतलब कि एक एक सेकेंड में, ठीक है ना, एक सेकेंड में ये जो वेव कंप्लीट वेव बन रहा है, एक सेकंड में जो कंप्लीट वेव बन रहा है, तो कितना वेव बन रहा है उसी को हम क्या करें, एक सेकंड में कितना कंप्लीट वेव बन रहा है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो हम लोग का केवल डायरेक्शन चेंज बताए, लेकिन मैग्नीट्यूड चेंज तो हम लोग ने बताया नहीं, ठीक है। मैग्नीट्यूड चेंज कहाँ पर है, देखिए यहाँ पे, जैसे कि आप देखिएगा कि यहाँ से देखिए जैसे ही टेन एम्पियर का करंट यहाँ से पास हो रहा है तो टेन एम्पियर करंट एक ही बार में पास नहीं होगा, वो क्या होगा, पहले जीरो होगा, फिर धीरे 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 करते करते टेन तक जाएगा, फिर वापस क्या होगा वो फिर जीरो में जाएगा, और फिर क्या होगा यहाँ से जी फिर जीरो से यहाँ टेन तक जाएगा, फिर यहाँ पे फिर जीरो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, ठीक है। पहले यहाँ से यहाँ गया टेन तक, फिर क्या क्या हुआ, फिर यहाँ टेन तक गया, फिर जीरो में आया, फिर जब दूसरी बार जब इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो ये क्या होगा, जीरो से फिर आगे बढ़ेगा, फिर ऐसे ही चलते रहेगा। अब यहाँ पे समझते हैं, ठीक है, ये तो था हम लोग का बता दिया मैंने, डायरेक्शन भी चेंज दिख रहा है हम लोग का, और फिर ये इसका मैग्नीट्यूड भी चेंज हो रहा है। और फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी मैंने अभी बताया क्या होता है फ्रीक्वेंसी हम लोग का, कि total number of complete wave in one second, एक सेकंड में कितना कंप्लीट वेव हम लोग का बन रहा है उसी हम क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी। तो हम लोग का एक सेकंड में कितना आ, कितना आ, कितना बनता है, फिफ्टी बनता है, कितना बनता है, फिफ्टी। यहाँ पे देखिए the frequency of AC in India is fifty hertz, which means that AC change its directions one oblique hundred second, ठीक है। माने कि हम लोग का जो एक सेकंड में कितना बनता है वेव, पचास वेव बनता है, फिफ्टी वेव बनता है। तो हम लोग का एक एक सेकंड में कितनी बार करंट का डायरेक्शन चेंज हो रहा है, देखिए एक बार में दो बार, आ, मतलब कि एक बार हम लोग का देखिए एक कंप्लीट वेव में कितना बार डायरेक्शन चेंज हो रहा है करंट का, दो बार, ठीक है, एक इधर फिर एक इधर, ठीक है, दो बार चेंज हो रहा है, कितने बार, दो बार, दो बार हम लोग का चेंज हो रहा है डायरेक्शन। तो पचास बार में देखिए तो फिफ्टी टाइम्स में कितना बार चेंज होगा हम लोग का करंट का डायरेक्शन, हंड्रेड, कितना होगा, हंड्रेड बार क्या होगा उसका डायरेक्शन जो होगा चेंज होगा। करंट का डायरेक्शन कितने बार चेंज होगा, हंड्रेड बार क्या होगा, चेंज हो जाएगा। ये इंडिया में कितना है, फिफ्टी हर्ट्ज है, लेकिन अदर कंट्री में कहीं कहीं ये साठ सिक्सटी हर्ट्ज भी है, ठीक है, कहीं कहीं पे सेवेंटी भी होगा, ठीक है ना, fifty five sixty fifty five sixty तक है, ठीक है ना, अदर कंट्रीज़ में। हमारे यहाँ हमारे इंडिया में कितना है, फिफ्टी हर्ट्ज है। अब यहाँ पे देखिए हम लोग का ये हो गया हम लोग का Alternating Current. अब हम लोग यहाँ देखेंगे DC करंट, ठीक है, DC करंट क्या होता है यहाँ समझते हैं, ठीक है। DC करंट क्या होता है, इसमें मैग्नीट्यूड और हम लोग का मैग्नीट्यूड भी क्या होता है हम लोग का कभी कभी चेंज होता है, वरना वो भी क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या है, an electric current whose magnitude is either constant or variable but the direction remains the same is called direct current. हम लोग का Alternating Current में क्या हो रहा था, Alternating Current में हम लोग का आ, दोनों चेंज हो रहा था, ठीक है, डायरेक्शन भी और मैग्नीट्यूड भी। लेकिन डायरेक्ट Alternating Current में क्या हो रहा था, Alternating Current में हम लोग का डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों चेंज हो रहा था, लेकिन Direct Current में हम लोग का जो मैग्नीट्यूड है वो कभी कभी चेंज होता है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है ना मैग्नीट्यूड is either constant और वेरिएबल, ठीक है, वो कभी कभी क्या होता है चेंज होता है, वेरिएबल होता है, नहीं तो वो क्या होता है कांस्टेंट ही रहता है। लेकिन जो डायरेक्शन है वो हमेशा क्या होता है, सेम होता है, वो उसका डायरेक्शन चेंज नहीं होता है, उसका डायरेक्शन चेंज नहीं होता है, उसी हम क्या कहते हैं, डायरेक्ट Direct Current कहते हैं। Direct Current को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, DC से। और source of DC are voltaic cell और dry cell, battery, DC generator. कहाँ कहाँ देखिए इसका सोर्स क्या क्या है, वोल्टिक सेल है, ड्राई, ड्राई सेल है, बैटरी है, मोबाइल का बैटरी सब आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है ना। इन सब में किसका यूज़ होता है, हम लोग का Direct Current का यूज़ होता है। अब देखिए समझते हैं ना Direct Current, यहाँ पे ना Direct Current देखिए अब यहाँ पे इसका, इसका हम लोग ये भी देख लेते हैं, इसका हम लोग ग्राफ भी देख लेते हैं Direct Current का। ये हम लोग का Direct Current का क्या हो जाएगा, ग्राफ हो जाएगा, ठीक है। Direct Current का ग्राफ हो जाएगा, इसमें एक ही लाइन में जाएगा, ठीक है ना। ये सी सी में जाएगा क्योंकि इसका बाय चांस मतलब कि कभी कभी इसका क्या होता है, मैग्नीट्यूड चेंज होता है और डायरेक्शन तो चेंज इसका होता ही नहीं है, क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। डायरेक्शन जो होता है Direct Current का वो क्या होता है, डायरेक्शन रिमेन्स द सेम, मतलब हमेशा क्या होता है उसका सेम रहता है, चेंज नहीं होता है। तो इसका ग्राफ हम लोग का इस ऐसे बनेगा, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं हम लोग ताकि पता चलेगा ये हम लोग का वे हम लोग ने ग्राफ बनाया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो Direct Current होता है ना, Direct Current और Alternating Current, यहाँ पे समझिए, ठीक है। Alternating Current मतलब क्या होता है, ये अट्रैक्ट अट्रैक्टिव रहता है, ठीक है। और डायरेक्ट मतलब क्या होता है, डायरेक्ट मतलब ये रिपेल करता है, ठीक है ना। अगर जैसे कि Alternating Current कहीं पे लगा हुआ है, ठीक है, Alternating Current लगा हुआ है और किसी ने इसको जाके मतलब गलती से छू दिया, उसे करंट लग गया, तो क्या होगा, एक बार Alternating Current अगर उसको मतलब कि क्या होगा, Alternating Current लगा तो वो फिर उसे छुटा नहीं पाएगा, ठीक है। लेकिन Direct Current जो होता है, Direct Current क्या होता है, वो रिपेल करता है। जैसे आपने घर में कभी आ, कभी सब मतलब कि क्या होता है, कभी जैसे कि करंट जैसा लगता है तो हम लोग क्या करते हैं, तुरंत हटा लेते हैं, ठीक है, तुरंत हम लोग क्या करते हैं, हटा लेते हैं। लेकिन Alternating Current में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। अगर एक बार उसमें लग गया तो वो क्या होता है, उसे चिपक ही जाता है, जल्दी छूटता नहीं, क्योंकि ये क्या है, अट्रैक्टिंग है ना, अल्टरनेटिंग से अट्रैक्टिंग, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं, ठीक है। जैसे अब लेकिन हम लोग का घर में क्या होता है, हम लोग का घर में कौन सा करंट आता है, Alternating Current ही आता है। हम लोग घर में क्या कौन सा करंट आता है, Alternating Current आता है। क्यों, ये तो बहुत डेंजर है, ठीक है ना। Alternating Current क्या है, डेंजर है, क्योंकि एक बार कोई किसी किसी को करंट लग गया तो क्या होगा, उसे चिपक ही जाएगा, है ना। तो Alternating Current ही क्यों यूज़ करते हैं, जैसे कि Alternating Current जैसे होता है, जैसे कि हम लोग को जहाँ पे क्या हो रहा है, बिजली बन रहा है, ठीक है, कहीं पे हम लोग का बिजली बन रहा है तो उसको वहाँ से लाने में, ठीक है ना, वहाँ वहाँ से कहाँ आएगा बिजली, वहाँ जहाँ बन रहा है वहाँ से प्रोड्यूस हो रहा है जैसे कि ना, तो वहाँ से पावर हाउस में आएगा और पावर हाउस पावर हाउस से वो कहाँ जाएगा, पावर हाउस से फिर हम लोग का घर में जाएगा। तो जो हम लोग का Alternating Current होता है, ठीक है, उसको वहाँ से आने में जो एनर्जी होता है वो क्या होता है, कम लगता है, ठीक है ना। वो एनर्जी क्या होता है, सॉरी एनर्जी जो लॉस होता है वो क्या होता है, कम लॉस होता है एनर्जी, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए हम लोग का यहाँ पे क्या है, ये यहाँ से बिजली बन रहा है, बिजली, और यहाँ पे क्या हम लोग का पावर हाउस है, इधर हम लोग का घर है। तो जो जो Alternating Current है वो उसको यहाँ से यहाँ आने में, यहाँ से यहाँ आने में जो एनर्जी होता है वो।
बहुत कम लॉस होता है। और जो Direct Current है उसका जो एनर्जी होता है वो क्या होता है, ज़्यादा लॉस होता है, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं उसको, उसके प्ले हम लोग क्या करते हैं, AC करंट को ही हम लोग क्या करते ही करते हैं, अधिकतर AC करंट यूज़ होता है जो हम लोग का। और इसको हम लोग चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग जो Direct Current है और Direct Current है और हम लोग का AC करंट है, उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। AC को DC में कन्वर्ट करने वाला कौन सा हम लोग का डिवाइस है, रेक्टिफायर बोलते हैं, रेक्टिफायर, ठीक है। और जो DC को AC में पर, ये चेंज करता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, इन्वर्टर कहते हैं ना, याद रखिएगा। ये सब एग्जाम में पूछा जाता है, आपका एक नंबर के लिए पूछा जा सकता है। तो आज हम लोग इतना ही टॉपिक देखेंगे और फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कुछ नया टॉपिक, कुछ और टॉपिक्स देखेंगे हम लोग। आप लोग इसको पढ़ेंगे, फिर हम लोग आगे टॉपिक में DC Generator भी देखेंगे, जनरेटर क्या होता है, इस सब के बारे में हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.